सेक्रूटी गार्ड और सेक्रूटी सुपर्वाइजर इस बात का ध्यान दे सबसे पहले दूटी पर आते हो तो मास लगाए और सेनिटाइजर करे और थर्मागंद से टेमपेचर नापे बिना मास का बिना सैनिटाइजर का बिना टेमपेचर का कोई भी सेक्रूटी गाड एथर पलांड होजी वाला में दूटी पर नहीं चड़ेंगा जब तक वो मास नहीं लगाएंगा जब तक सैनिटाइजर नहीं करेंगा और टेमपेचर नहीं नापेंगा एथर पलांड होजी वाला के करमचारी, कॉंटेक्टर और ठेकेदार का आदमी इंपलाई वर्कर, अधिकारी, हपिसर और विजिटर बिना मास का, बिना सैनिटाइजर का और बिना टेमपेचर का एथर पलांड होजी वाला में इंट्री नहीं करेंगा सेक्रूटी गाड इस बात का ध्यान रखे और खयाल रखे सेक्रूटी गाड और सेक्रूटी सुपरवाइजर अगर कोई भी करमचारी, कॉंटेक्टर, ठेकेदार का आदमी, इंपलाई वर्कर, अधिकारी, ओपिसर और विजीटर का टेमपेचर 99.00F से बढ़ कर आ जाता है, तो आपका काम है, उस विक्ति को 5 मिट के बाद, 10 मिट के बाद फिर चेक-प करना है, फिर भी टेमपेचर जदा आता है, तो आपका काम क्या है, सेप्टी वालों के पास भेजना है या डॉक्टर के पास भेजना है अगर डॉक्टर एक लिखर देता है और पर्ची में साइन करके और टैम देकर देता है उसी व्यक्ति को आप अंदर जाने की अनुमती परधान करे बाकी बिना डॉक्टर की सला से बिना सेप्टी वालों की सला से कोई भी व्यक्ति को एथर प्लांड होजी वाला में जाने की अनुमती नहीं देना है और नहीं भेजना है आपका काम है एथर प्लांड होजी वाला के अंदर कॉंटेक्टर ठेकेदार का आदमी इंपलाई वर्कर अधिकारी और विजीटर जब भी दूटी पर आते है तो आपका काम है उनको हेलमेट का कहना है और शेफ्टी शू पेनने का बोलना है बिना हेलमेट का बिना शेफ्टी शू का कोई भी कॉंटेक्टर या ठेकेदार का अदमी इंपलाई वर्कर अधिकारी अपिसर विजीटर एथर प्लांड होजी वाला में एंट्री नहीं सेक्रूटी गार्ड और सुपर्वाइजर इस बात का ध्यान रखे एथर होजी वाला प्लान के अंदर कोई भी व्यक्ति मिज्वेवार नहीं करना है और अपनी धूटी सतर के पुरुवक करना है